चलिए बनाते हैं restaurant style matar paneer masala. ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और आप इस तरीके से ट्राई करोगे तो बिल्कुल टेस्ट रेस्टोरेंट वाला आएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे पनीर। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर लिया है, उसको अच्छे से कट कर लेंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे एक फ्राई पैन, इसके अंदर ऐड करना है थोड़ा सा ऑयल और पनीर को शैलो फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं पनीर का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। इस स्टेज पे हम पनीर को निकाल लेंगे और नॉर्मल पानी के अंदर इसको डाल देना है। इससे पनीर बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। सेम पैन में अब हम ऐड करेंगे खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने लिया है काली मिर्ची, लौंग, तेज़पत्ता, दालचीनी, गार्लिक, जिंजर, अनियन, टमाटो को साथ में ही ऐड कर लेंगे। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए कुक करेंगे। देन हम इसके अंदर ऐड करेंगे साबुत लाल मिर्ची, जिसको मैंने पानी के अंदर भिगो के रखा हुआ था। थोड़े से रखे हैं काजू, इसको भी हम डाल देते हैं। अब आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो गया है, तो इस स्टेज पे हम इसको निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद में ग्राइंड कर लेंगे। सेम पैन में डालेंगे थोड़ा सा बटर, जिंजर गार्लिक का पेस्ट, थोड़ा सा डालेंगे बेसन, साबुत लाल मिर्ची। इसको हम पकाएंगे जब तक कि इसकी खुशबू ना आए। अब इसके अंदर अच्छे से खुशबू भी आ रही है और इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। जो हमने ग्राइंड करके रखा हुआ था इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको हम फाइव टू टेन मिनट के लिए कुक करेंगे। देन हम इसके अंदर ऐड करेंगे स्पाइसेस पाउडर। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर, हल्दी, धनिया, नमक, थोड़ा सा डालेंगे जीरा पाउडर, थोड़ी सी डाल देते हैं कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में मैंने थोड़ा सा डाला है गरम मसाला। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे डालेंगे मटर और पनीर को भी हम पानी के अंदर से निकाल के सीधा इसके अंदर डाल देंगे। ये प्रोसेस करने से बहुत ही सॉफ्ट रहता है पनीर। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। अब इसको कवर करके फाइव मिनट के लिए कुक करेंगे। matar paneer masala बनके तैयार है। आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।